Hello guys, welcome to DK English Pathshala. आज मैं आपको बताने वाला हूँ इतने सारे जो स्क्रीन पर शब्द लिखे हुए हैं, 11 words हैं और इन words में क्या-क्या डिफरेंस होता है ये हम जानेंगे। कभी-कभी क्या होता है कि इन words के जो प्रोनाउंसिएशन और स्पेलिंग्स हैं उनमें कंफ्यूजन हो जाते हैं और लोग उन words को अच्छे से इन्फर नहीं कर पाते हैं। तो पहला वर्ड देखिए आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, B I T E, B I T E, bite. Bite जिसका मतलब होता है काटना। इस वर्ड से आप सब परिचित हैं ही हैं। लेकिन दूसरा वर्ड देखिए, इसका भी प्रोनाउंसिएशन बाइट होता है, लेकिन इस, इसकी स्पेलिंग जो है बिल्कुल अलग होती है, वो है B Y T E. Byte ये एक कंप्यूटर की जो डिक्शनरी होती है उसमें यूज़ किया जाने वाला एक शब्द है जिसका मतलब होता है डिजिटल स्पेस या फिर जगह। आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा, स्पेशली, अ, जो, अ, मीडिया वाले होते हैं वो बाइट चलाते हैं। बाइट चलाने का मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर डिजिटल स्पेस होता है जिसे रन करना होता है, जो उनकी पसंद का होता है या जिसके लिए उनको पेमेंट मिलता है। तो जो कमर्शियल एडवर्टीज़मेंट होते हैं उनकी जो बाइट चलाई जाती है वो भी यही बाइट है, बी वाई टी ई। तीसरा आप देखो बी आई जी एच टी दिखाई दे रहा है आपको, बाइट। इसका भी मत-, प्रोनाउंसिएशन तो बाइट ही होता है, इसका मतलब होता है खाड़ी, a curve in a water body. जैसे आप किसी नाव वगैरह में जा रहे हैं और उसके आसपास जो सराउंडिंग्स हैं उन सराउंडिंग्स की जो शेप बदलती रहती है, उसमें कोई कर्व शेप आ जाती है तो उसे भी हम बाइट कहते हैं। फोर्थ वर्ड देखिए B E A T, beat. Beat का मतलब होता है पीटना, ये वर्ड भी हो सकता है, आप परिचित हैं इससे। और फिफ्थ तो बहुत कॉमन वर्ड है B U T, but. But का मतलब होता है लेकिन। और सिक्स्थ वर्ड देखिए bright, B R I G S T, bright. Bright का मतलब होता है चमकीला। और सेवन्थ और एट्थ को देखिए, सेवन्थ और एट्थ में अधिकतर जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको कन्फ्यूज़न हो जाता है। इसमें क्या डिफरेंस है B O U G S T और B R O U G S T. Bought, bought का मतलब खरीदा और ब्रॉट का मतलब लाया। सिर्फ आपको एक ही लेटर का डिफरेंस दिखाई दे रहा होगा, वो है B O U G S T और इसमें आर एक्स्ट्रा लिखा हुआ है। तो B O U G S T जो होता है वो बाई की सेकंड फॉर्म होती है, बी यू वाई की, और B R O U G S T जो होता है वो ब्रिंग की सेकंड फॉर्म होती है। तो बाय, बॉट, बॉट और ब्रिंग, ब्रॉट, ब्रॉट। नाइन्थ आप देख पा रहे हैं B E T, bet. Bet का मतलब होता है शर्त लगाना। और इलेवेंथ वर्ड इसके साथ में देखिए बी ए टी, बैट। ये बैट क्रिकेट में जो बैट यूज़ होता है उसके लिए भी यूज़ करते हैं और चमगादड़ एक जो जीव का नाम है उसके लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। उसके बाद देखिए B A I T, bait, ये लालच के लिए यूज़ होता है, टेम्पटेशंस के लिए। यानी लाइफ में जैसे बहुत सारे टेम्पटेशन होते हैं, जैसे कोई जानवर जो है, जैसे, अ, कोई जानवर किसी दूसरे जानवर के जाल में बैट में फंस गया, पैसे मतलब बैट का मतलब ट्रैप से ले सकते हैं या टेम्पटेशन से हो सकता है। तो ऐसे ही कोई और से words हों जिन्हें हम इस लिस्ट में इंक्लूड कर सकते हों तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और अगर आपको किसी वर्ड से संबंधित कोई कन्फ्यूज़न हो तो भी बताएँ। पूरी कोशिश करूँगा कि वो कन्फ्यूज़न क्लियर कर सकूँ। और अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक तो बनता ही है ना, और शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के बीच में ताकि नॉलेज को आप शेयर कर सकें। नॉलेज को शेयर करें, वीडियो को शेयर करने के साथ साथ में नॉलेज भी शेयर होगी, और चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।